हेलो गाइस जय जोहर जय अदिवसी और आज फिर आ गए हम एक न्यू व्लोग के साथ में तो आज के इस व्लोग में हम अपने न्यू सिंगर के बारे में उनका इंट्रिडॉक्शन लेंगे उनका रेकोडिंग होता है कैसे होता है क्या होता है जो भी है हम आपको बताते बता अब भाई सिंगर साब से कि उनको आने में कोई दिक्कत उनका नाम अगयरा जो भी उनके बारे में प्रस्नल जानकारी भी लेते है अपन तो बने रहे हमारे वीडियो के साथ में तो सबसे पहलत आपका शुब नाम बता दीजिए सर्जी मेरा नाम है हैमन ख्राडी हाँ जी और केश्टिया जी का रहने वालों केश्टिया जी ख्यरवडा अच्छा और आपको मतलब रास्ते में जैसे ठंड का समय है अभी है और अभी रात के किते बज़रे सायद 10-11 बज़रे तो आपको ठंड जैसा कोई मेंसुस हुआ कि नहीं हुआ रास्ते में आप आई इतना दूर से ठंड तो बहुत लगी काप दे अभी भी काप रहे हैं कि अभी भी उनको ठंड लगी हुई है पर अभी जैसे ही गाना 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 गाएंगे लिए तो फिर अपने क्या गाना क्या लाए हो को एक-दो लाइन सुना जी ता कि हमारे दर्शक्त भी थोड़े तुनोफ सुना गाना गाए हया है कि आपको गाने का शोक कपशे हैं और मनलब इस लाइन में कहां तक पहुचना चाहते हैं कि इतनी मेहनद जो भी है बताईए गाना तो भी लगवग डेड़ सा रिष्टड हुआ है एक डेड़ साल हो रहा है मैं गाने गा रहा हूं और आगे का तो सचते हैं जैसे जैसे गाएंगे और अनुभव हो गई इसके बारे में जैसे कि आपके साथ में यह भाई साथ भी आय आप तो अपना नाम बता दीजिये प्लीज रोई तो इनके बारे में थोड़ा बताईए कितना सपोर्ट करते हैं अपको अपके साथ में इतने ठंड में पहुन आता है बुला यार यार यह सपोर्ट मेरा बहुत कर रहे हैं मतलब जब मैंने इस्ट्राट किया है काम तक से म कोई आता नहीं है कोई आता नहीं है तो दोस्तों फाइनली इनका रेकोडिंग कम्प्लीट हो चुका है और भाई को बहुत ही मज़ा आया और अच्छा ही गाते बहुत और उनका जब भी स्वाप्लोड होगा तो आप उनको को भी सपोर्ट कर दीजेगा ठंड में कितनी मेहनत करते हैं आप तो देख ही रहें रात के दस ग्यारा बजे बारा बजे तक इदर रेकोडिंग करना बहुत ही कठीन काम है आपको बले देखने में सरल लग रहा होगा पर आप भावनाओं को समझ करके आप उनके स्वांग को थोड़ा सपोर्ट कर दीजेगा एक अतल लाईक के जो आगे जैसे कि वी ऊनका में तब तक के लिए जयेंग वंदे मत्रम